नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शब्द और आज के इस वीडियो में हम Research ethics का टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। ये टॉपिक आपका UGC NET paper one से रिलेटेड है और रिसर्च एप्टीट्यूड की जो यूनिट है, यूनिट टू में मेंशन किया हुआ है, सबसे लास्ट टॉपिक है उसका, और इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इस टॉपिक के ऊपर बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुके हैं और आगे भी आते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के इसको। इससे पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहता है और मैं इस तरह के वीडियोज़ आप सभी के लिए लाता रहूँगा। तो चलिए डिस्कस करते हैं। हम इस टॉपिक को डिस्कस करें, मैंने एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डाला है जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि इस टॉपिक के ऊपर किस तरह से क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं और किस तरह के क्वेश्चंस नेट के एग्जाम में पूछे जाते हैं। रिसर्च की कौन सी स्टेज ऐसी है जहाँ पर Research ethics को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, और तो इसके ऑप्शंस आप खुद से पढ़िए, एक बार खुद से ट्राई करिए इसको आने की। और इसका तो हम चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट की बात कर लेते हैं कि Research ethics क्या होती है। Research ethics एक नैतिकता का सब्जेक्ट है। आप मान के चल रहा हूँ कि आप सभी ने बचपन में नैतिक शिक्षा का सब्जेक्ट जरूर पढ़ा होगा। नैतिक शिक्षा क्या थी? वहाँ पर हमको एक अच्छा इंसान बनने की शिक्षा दी, दी जाती थी। वहाँ पर एक अच्छा समाज बनाने के लिए जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है उसको हम नैतिकता बोलते हैं, ठीक है। नैतिक और नैतिकता, मुझे लगता है नैतिकता किसी बुक से नहीं आती है, किसी किताब को पढ़कर आप नैतिक नहीं बन सकते हैं, क्योंकि नैतिकता जो होती है वो आपके चरित्र में होती है, उसको हम बनाते हैं। रिसर्च करते समय हमको कुछ नैतिक मूल्यों को ध्यान में रखना चाहिए। कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, कुछ वैल्यूज़ होती हैं, कुछ गाइडलाइंस होती हैं जिनको हमें ध्यान में रखना चाहिए, जिससे हमारी रिसर्च इथिकल बन सकती है। इथिकल का मतलब होता है नैतिक हो सकती है, उस पर जनता का विश्वास हो सकता है। और इसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ अप्रोचेस हम कह सकते हैं। अप्रोचेस मैंने चार लिखी हुई है यहाँ पर। डिनोटोलॉजिकल अप्रोच, इसमें बोला जाता है कि जो नैतिकता है वो यूनिवर्सल होती है, वो सभी के लिए एक जैसी होती है। अप्रोच ये भी है, स्केप्टिसिज्म है। स्केप्टिसिज्म का मतलब ये होता है कि लोग कहते हैं कि नैतिकता कभी यूनिवर्सल नहीं हो सकती है, मतलब कि आपकी नैतिकता और मेरी नैतिकता नैतिकता में फ़र्क हो सकता है। जैसे कि एक आतंकवादी है, उसके लिए नैतिकता होती है कि वो किसी को मारे या कहते हैं आतंक फैलाए, तो उसके लिए वो नैतिकता हो सकती है। और कुछ लोगों के लिए होता है कि हमको ये काम करना है तो वो हमारे लिए नैतिकता है। तो हर इंसान के ऊपर इंडिविजुअली वो डिफ़र करती है और हम हर पर्सन टू पर्सन आपकी नैतिकता या आपकी एथिक्स वेरी करती हैं। और इसके अलावा कंटिनम अप्रोच होती है। कंटिनम अप्रोच एक अप्रोच ऐसी है जहाँ पर हम कहते हैं कि किसी भी चीज़ को देखा जाए हम इसको दो पहलुओं में नहीं देख सकते हैं। पर्सपेक्टिव जो होना चाहिए वो अब हमेशा दो पर बेस नहीं होना चाहिए। यूटिलिटेरियनिज्म जो आपकी अप्रोच होती है, इसमें बताया गया है कि हमको कॉस्ट के बेसिस पर, कॉस्ट एंड रिस्क के बेसिस पर देखना चाहिए कि आपकी रिसर्च कितनी एथिकल है या नहीं है। है हम जो प्रैक्टिकली रिसर्च करते हैं तो उसमें हमको चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, कुछ चीज़ों का, जैसे हमारी रिसर्च जो होती है वो मोर एथिकल बन पाए। तो इसी को हमको आगे समझना है। तो हम एक कुछ स्टेक होल्डर्स हैं हमारे पास, तो हम देखते हैं स्टेक होल्डर्स क्या होते हैं। स्टेक होल्डर्स वो लोग होते हैं जिनके ऊपर रिसर्च का इफेक्ट पड़ता है। तो रिसर्चर तो होता ही है जिस जो रिसर्च कर रहा है उसके लिए स्टेक होल्डर्स है ही है वो, और पार्टिसिपेंट जो होते हैं जिनसे आप डेटा कलेक्ट करते हैं या जिनके लिए आप चीज़ें कर रहे हैं, कॉलेज है, इंस्टीट्यूशन है, जिस इंस्टीट्यूशन या कॉलेज के अंडर या यूनिवर्सिटी के अंदर आप अंडर में वो रिसर्च कंडक्ट कर रहे हैं, तो जिसका नाम एम्बलम उसमें आपके रिसर्च की रिपोर्ट पे छपा होता है वो आपका कॉलेज इंस्टीट्यूशन होता है, तो वो आपका स्टेक होल्डर तो है ही है। पीयर्स होते हैं। पीयर्स का मतलब ये होता है कि जिनके पास आप रिसर्च अपनी लेके जाते हैं कि आप इसको रिव्यू करिए, जो उस रिसर्च को रिव्यू करते हैं, पढ़ते हैं और उसके ऊपर कुछ गलतियाँ होती हैं या कुछ चीज़ें अपनी अपने ओपिनियंस देते हैं सबसे पहले, तो वो लोग पीयर्स होते हैं। और पब्लिक और सोसाइटी एट लार्ज होती है। तो इन सबको फ़र्क फ़र्क पड़ता है कि रिसर्च की इथिकल होने या ना होने से। तो रिसर्च में कुछ मिसकंडक्ट होते हैं, इनकी बात कर लेते हैं। इन कंडक्ट ये जो मिसकंडक्ट है इनका मतलब यही होता है कि आपकी रिसर्च इथिकल नहीं है। अगर आप अगर आपकी रिसर्च में ये तीनों में से कोई एक भी अगर आपका मिसकंडक्ट पाया गया तो आपकी रिसर्च अनएथिकल हो जाती है। fabrication का मतलब ये होता है कि आपने कुछ रिसर्च कंडक्ट करी है, उसमें आपने मेथड्स जो हैं और इन्फ्रेंसेस जो है वह सही तरीके से नहीं लगाई हैं, या आप कह सकते हैं कि उसमें आपने थोड़ा थोड़ा बदलाव करके चीज़ें कर दी हैं, और तो ये आपकी fabrication हो जाती है। और Falsification का एक थोड़ा सा माइनर सा चेंज ये होता है कि यहाँ यहाँ पर आप पूरे रिजल्ट को ही चेंज करने की कोशिश करते हैं। जो आपने पूरा रिसर्च कंडक्ट करी पूरी ईमानदारी से और सब कुछ कंडक्ट किया, स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक का जो सारे स्टेप्स होते हैं वो आपने किए, इसके बाद जब रिजल्ट जारी करने की बारी आई तो आपने रिजल्ट को ही चेंज कर दिया, तो आपका हो जाता है ये Falsification हो जाता है कि आप फॉल्स जो रिजल्ट हैं वो दिखा रहे हैं लोगों को, जो आपका एक्चुअल रिजल्ट आया उसको आप छुपा ले जा रहे हैं। plagiarism का मतलब ये होता है कि आपने कहीं से रेफरेंस लिया है और किसी की स्टडी आपने देखी थी और आपने उस स्टडी को अपनी स्टडी में या अपने रिसर्च में दिखा दिया और उसका जो रेफरेंस है वो नहीं दिया आपने। इसका मतलब होता है किसी और के काम को आप अपना काम दिखा रहे हैं तो एक plagiarism बन जाता है। शोध शुद्धि के ज़रिए हम plagiarism को डिटेक्ट कर सकते हैं, ये एक plagiarism detector भी होता है, इसको कहते हैं। तो ये कुछ रिसर्च की मिसकंडक्ट हैं जो। चलिए आगे हम बात कर लेते हैं कुछ इश्यूज़ हैं जो रिसर्च में हो सकते हैं, जो हम कह सकते हैं कि इथिकल या अनएथिकल, आप इसको पढ़कर ही समझ पाएंगे। जैसे avoid bias, avoiding biases. Bias अगर होंगी आपकी रिसर्च में, बायसेस का मतलब बहुत तरीकों से हो सकता है। बायसेस का मतलब होता है कि आप ऑब्जेक्टिव नहीं रहते हैं, आप सब्जेक्टिव हो जाते हैं। किसी के साथ में क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं तो आप वहाँ पर उसकी कास्ट है, रिलीजन है, उसके ऊपर चले जाते हैं, तो आपका वो जो रिसर्च है वो बायस्ड हो जाती है। जैसे यूजिंग इनअप्रोप्रिएट Research methodology, आप जो रिसर्च की मेथोडोलॉजी लगा रहे हैं वो इनअप्रोप्रिएट है। इनकरेक्ट रिपोर्टिंग, आपने रिपोर्ट जो किया है उसको इनकरेक्ट तरीके से रिपोर्ट किया है मान लीजिए, और कि आपने जो आपको जो रिपोर्ट करना चाहिए था वो आपने रिपोर्ट नहीं किया है। उसके अलावा कुछ आपने जो आपको लगता था वो आपने रिपोर्ट कर दिया है, जो एक्चुअल में रिजल्ट आया है उसको आपने रिपोर्ट नहीं किया है। Appropriate use of the information, information किया आपने इनअप्रोप्रिएट इस्तेमाल किया है आपने। डुप्लीकेट एंड पार्शियल पब्लिकेशन, आपने रिसर्च को जो पब्लिकेशन किया है वो डुप्लीकेट तरीके से किया है, आपने किसी और को कॉपी कर लिया है। और पार्शियल तरीके से किया है, आपने पूरी रिसर्च को पब्लिश नहीं कराया है, आधी अधूरी रिसर्च आपने पब्लिश कराई है। इसका मतलब ये है यहाँ पर सीकिंग कंसेंट ऑफ पार्टिसिपेंट्स, और यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स का मतलब है जहाँ से आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। मान लीजिए आप प्राइमरी डेटा कलेक्ट कर रहे हैं सोर्स से, जहाँ पर आप जो पार्टिसिपेंट्स हैं उन्हीं से आप डेटा कलेक्ट कर रहे थे और आपने उनका कंसेंट ही नहीं लिया, मान लीजिए कि आपने कंसेंट का मतलब ये होता है कि आपने उनके फ्री will को हार्म किया है, यानी कि उनको आपने ये बताया नहीं कि, कि आप क्या कर रहे हैं और आपके क्वेश्चंस जो हैं किस लिए पूछे जा रहे हैं वो, तो यहाँ पर उन्होंने आपने उनसे कंसेंट नहीं कराया कि हाँ प्रोवाइडिंग इंसेंटिव्स, किसी को ब्राइब करी है पैसे से, और नॉन मॉनेटरी भी हो सकता है। इसके बाद में आता है सीकिंग सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन। अपने सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन किसी पार्टिसिपेंट की निकालने के लिए उनको इसको इंसेंटिव दे सकते हैं, आप उसको डरा सकते हैं, यानी कि आपकी रिसर्च के लिए जो चीज़ें ज़रूरी थी लेकिन आपने उनको गलत तरीके से अनएथिकल वेज में हासिल किया है, तो वो हम कह सकते हैं उसको सीकिंग सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है। तो ये सारे इश्यूज़ हैं जो रिसर्च को एथिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो हम समझ सकते हैं कि एथिक्स क्या होती है रिसर्च में। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपका और आगे चलकर आपको ये कॉन्सेप्ट काम आएगा। इन मेजर्स को लेकर हम अपनी रिसर्च को मोर इथिकल बना सकते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि रिस्पॉन्सिबल पब्लिकेशन, आप रिस्पॉन्सिबल तरीके से अपनी रिसर्च को पब्लिश कराइए और respect the respect of colleagues, अपने कलीग्स की रिस्पेक्ट करिए। इन्फॉर्म्ड the subject, अपने सब्जेक्ट जो है आपका पार्टिसिपेंट जो है जिससे आप डेटा को गैदर कर रहे हैं या इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं उसको इन्फॉर्म कर दीजिए कि आप क्या कर रहे हैं, जिससे कि वो अवेयर हो जाए अपनी अपने आंसर्स को लेके। और पायलट स्टडी करनी चाहिए हमको, एक बड़ी स्टडी को कंडक्ट कराने से पहले एक छोटी स्टडी करनी चाहिए जिससे कि हमारी जो रिसर्च है वो एथिक्स के तर्ज पर भी ज़्यादा खरी उतरे आगे चलकर। और गवर्नमेंट रेगुलेशंस हो सकते हैं, गवर्नमेंट रेगुलेशंस को ध्यान रखते हुए कि चीज़ों करनी चाहिए हमको, जिससे हमारे रिसर्च रिसर्च की एथिक्स जो रिसर्च में एथिक्स बनी रहे। और honesty in reporting data and results. और पीयर रिव्यूज़ का मतलब ये होता है कि हमको अपने साथ वाले रिसर्चर्स हैं उनके उनको भी अपनी रिव्यू अपने टाइम टाइम पे अपनी रिव्यू देती रहनी चाहिए, जिससे कि हमारे रिसर्च में एथिक्स बरकरार रहे। तो ये है आपके कुछ मेजर्स हैं, इनको लेके आप अपनी रिसर्च को मोर एथिकल बना सकते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बाद में हम अपना जो क्वेश्चन था उसकी जो उसका आंसर देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो Research ethics का जो जो इस सबसे सबसे बड़ा जो इफेक्ट पड़ता है वो आपका डेटा कलेक्शन, डेटा एनालिसिस और report reporting of research findings and results पे पड़ता है। ठीक है, तो ये आपका आंसर पहला हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, मुझे उम्मीद है कि आप आप सभी ने इसका राइट आंसर लास्ट टाइम पे। सो thank you guys, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए अपने दोस्तों के साथ जिनको आपको लगता है ये वीडियो देखने की ज़रूरत है, उनको उन तक ये वीडियो पहुँचाइए। God bless you all.